आज की हमारी इस online class में रवीत ओमर्जी के साथ हम discuss करने जा रहे हैं look-up formula जी हां we look-up जिसके बारे में आज हम आपके साथ बात करेंगे कि we look-up है क्या किस तरीके से यूज होता है इन सब कारों में बात करेंगे इससे पहले हमें look-up and references formula के बारे में बताया था अब बात करते है look-up का look-up formula not excel हर जितने भी softwares है look-up method इसको बोलते है method काफी important है इसी method की मतल से आप आप किसी भी client का किसी का data को view कर सकते है जैसे कि आप college में थे तो आप जाते थे अपने college की website में आपना roll number डालते थे और पूरा result आपको दिख जाता था bank में जाते हैं आप अपना account number देते हैं और banker बस account number डालके पूरी details आजाती है आपका employer आपकी employee का ID डालता है और जैसे एंटर करता है उसको आपकी पूरी details ले आती है अब सोचिए उनके पास लाखों हजारों करोरों का database है उसमें से आपका database निकाल के दिदेता है यही काम look up का है तो Excel seat में भी अगर आपके पास अचारों लाखों डेटा मेंसे किसी एक को search करना है तो आप search कर सकते हैं लेकिन search करने के लिए mostly होनी चाहिए unique ID हमने mostly सब्सक्राइब किया ही चाहिए नहीं बोला चाहिए यूनीक ID जिसके विहाब पर लुक अप करेगा तो चलिए इसी method को आज की क्लास में हम discuss कर रहे हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं आज की क्लास में यहाँ पर हम अपना Excel फाइल ओपन करते हैं तो मेरे पास एक data है अब इस data में मेरे पास जो है एक sales ID है अब इस sales ID में हमें क्या करना है कि यह हमारा unique ID है इसी के विहाब पर data को look up करना है अनुदर शीट में मैंने माल लिजे कि यहाँ पर रख दिया मुझे इस शीट से look up करना है मेरे पास जो है एक particular ID मिल गया है जिसका हमें look up करना है माल लिजे कि इतने सारे इतने सारे ID हमारे पास है और मुझे इसके विहाब पर data यहाँ पर डालना है अब look up को भूल जाते हैं तो क्या करना है हम इसको SID को copy करेंगे copy करने के बाद हम जाएंगे data में और हम करेंगे यहाँ पर search और search करने के बाद मुझे मिलेगा आप कई सारे search मिलेंगे तो माल लिजे मुझे search यहाँ मिला तो फिर इसको copy करके और फिर यहाँ शीट पे आके paste करेंगे तो चलो 45 है तो इसके लिए आप कर सकते हैं लेकि जहाँ पे 40-50 हो जहाँ पे 400-500 हो और जहाँ पे इससे भी जादा हो वहाँ पे तो दिक्कत हो जाएगी नहीं कर पाएंगे तो वहाँ पे हम उचरेंगे यहां लगाएंगे लुकप और लगाएंगे सब्सक्राइब करना है तो डेटा के अंदर में भी आपको सब्सक्राइब करना है क्योंकि जो पहला कॉलन होगा वह सिक्स को उसी में सर्च करेगा यहां से आपने स्लेक्शन सरू किया है वह आपके नंबर को उसी में डूनेगा मिला तो डेटा देगा नहीं मिला तो नहीं देगा इन्पोर्टेंट थिंग है दूसरा आता है कॉलन इंडेक्स नंबर अब देखिए अगर सिक्स की बात करते हैं यहां पर 10 कॉलन मिल गया है बट इसफेशी रूल करता है कि एक सिल में किसी एक सिल का डेटा लोग पर प्पूश सकता है आ सकता है लिंक हो सकता है को भी पेश हो सकता है तो अब आपको यहां बताना है कि आपको किस कॉलन का डेटा चाहिए क्योंकि 6 को तो मिलेगे का पीछारे कॉलन हमने जहां फॉंगवा लगाया तो वहां देट था तो मुझे देट चाहिए देट जो है दूसरे कॉलन पर पहला और दूसरा तो यहां पर कॉमा 2 किया अब यहां पुछता है exact match हम बुला हाँ exact match तो यहां पर false भी कर सकते है और 0 भी false कर सकते है क्योंकि हमने बताया था कि एकसम में 0 equal to false and 1 equal to true होता है तो देट आ गया आप मुझे sales mode के लिए वापस यहां लगाना पड़ेगा हम sales mode को यहां पर 6 को select किये वापस लेटामिक है तो जितना sales उतनी formula है अब इस बार जाए sales mode चाहिए 1,2,3 और यहां पर comma 3,0 करके enterprise किया तो यहां पर देखिए 3 आ गया अब यहां पर ऐसे ही यहां लगाएंगे we look up हमने look up रेटामिक किया data पर कहा है data को select किया comma अब इस बार है 1,2,3,4 4,0 या false करेंगे अब question यहां पर आता है रभी जी कि ऐसे कर 50,60 colon हो तो का भी time लगेगा तो यहां पर हम क्या करेंगे कि drag करेंगे लेकि जाहर सी बाद हम drag करेंगे तो हमारे रेफरेंग चेंज हो जाएगा देखे रहे इसको select करके रहे ड्रैक किया तो यहां पर देखे क्या है यहां पर देखे कि A जो है B बन गया बन गया ना तो यहां पर हम क्या करेंगे कि A को freeze कर देते हैं A और P को freeze कर देते हैं और फिर आगे ड्रैक करते हैं लेकिस अमने 666 आगे क्या क्योंकि column number तो change नहीं किया न यहां पर आपको column number चेंज करना होगा 5 को जगा 5 इसके जगा पर 6 इसके जगा पर 7 इसके जगा पर 8 इसके जगा पर 9 10 अभी भी में काम असान नहीं हुआ है हमें number तो देना पर रहा है नहीं सर क्या बोलना है सर रभी जी यस सर number तो देना पर रहा है नहीं सर तो कुछ ऐसा करें जो नहीं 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 देना पर है क्या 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 तो उसके दो तरीके हैं एक उपर हम इंसर्ट करते हैं एक रो इंसर्ट करते हैं यह पर तो त्री फोर फाइट नाइट नाइट तेन एलेवन दूर्ट थार्टी पर्टीन फिप्टीन और सिस्टीन ठीक है सर सिक्ष्टीन होना चाहिए था और फिर यहां पर हम वी लोकप लगाएंगे कगा सेलेक्ट किया डेटा में डेटा कर्विक और जहां पर कॉलम इंडेक्स नंबच देते थे उसके जगाँ पे हम यहाँ पे आते हैं और इस रो को select करते हैं फिर comma zero और आगे drag करने से पहले मुझे freeze करना होगा हमने इसको freeze किया इसके one को freeze किया और drag कर दिया लेकिन मुझे फिर यह उपर column रखना पर रहा है लास्ट लास्ट रांग बताया था column का formula column का formula में अगर हम किसी column का reference देते हैं तो उसका column नमबर आता है आगे है सट्टू और यह two तो चाहिए है वी लूक आपको तो यहां हम वी लूक आप में column का यूज करेंगे टेबल पर देटा पर जाते हैं डेटा को select करते हैं और यहां पर मैं column का formula लूँगा और यहां select करूँगा और अगर ड्रैग करने से पहले हमें इसको freeze करना है freeze इसको freeze किया आमने और इसको freeze करने के जरू देए अब यहां पर question आता है कई वार इंट्रूट में पूछा जाता है कि हम एक वी लूट का लगाते हैं और और जहें इसको ड्रैग करते हैं तो हमें कुछ ऐसा चाहिए जो हमें एक ही वी लूक आप से पूरा हो जाए मैं एक से वी लूक लगा हूँ ड्रैग करने की जरूद नहीं है फिरीज करने की जरूद नहीं है और एंटर मार्व पूरा में कुछ है तो उस केस में आपको पूरा एडिया को पहले आप अपना यहां पर हम कॉलर में नंबर लेते हैं ना वहां पर करणी राइकेट में सारे कॉलर नंबर आपके जो हेडिंग है उसके सिक्वेंस से डाल दीजिए और यहां पर कॉमा जीरो अब यहां पर अगर आपके पास लेटेस्ट बर्जन है तो एंटर मार दीजिए पुराना बर्जन है तो कंट्रोल सिट एंटर मैं अगर बताता है हुश्वर हम पूरे एडिया को सेलेक्ट करें लिए माल लीजे कि आपने एक वी लूक अप लगा दिया मैं इस पर पूरा एडिया सेलेक्ट ने कर रहा हूं और यहां पर क्या करना आपको सारे कॉलम नुमबर को कर्ली रायकेट के अंदर में हेडिंग क सिक्वेंज की अकॉर्डिंग देना है और अगया नहीं आया तक कंट्रोल सेट एंटर कीजिए क्लियर है अब कभी-कभी क्या होता है कि हमारा जो हेडिंग होता है वो बहुत ही अंसिक्वेंज होता है है और एवरी टाइम चेंज होते रहता है तब क्या करेंगे हैं कि मेरा हीडिंग की हिसाब से यहां 316 नंबर का दिख जाए अब अभी डेट है कल के रेट में डेट के जगा पर कॉंटिटी होगा पर सो कुछ और होगा एवरी टाइम चेंज होते रहता है तो क्या कुछी वी लुक पर एवरी टाइम चेंज करने पड़ेंगे जी नहीं आपको याद है हमने आपको एक लास्ट लास्ट में फॉर्मुला बताया था मैच का मैच प्रोजेंटर ने वर्टिकल दोनों चलता ह तो क्योंना हम क्वांटिटी को लेते हैं और डेटा में जाते हैं और इसका हेडिक को मैच करते हैं तो हेडिक को कॉलम नंबर बता देगा अब वी लुक अब में आप मैच की मदल से ओक कॉलम नंबर ले लिजिए अब यहां जहां कॉलम नंबर देना है वहां पे हम मैच के लेकिन ड्राइब करने से पहले फ्रीज करना पड़ेगा इसका 13 इसको ड्राइब करते देट कर देट आजाएगा तो एंटर मार्टे चेंड हो जाएगा यह समझ मैं आपको तो इस चीज को आप अपनी हिसाब से इस्तमाल करें अब आप जो है इसकी प्रैक्टिस करना शुरू करें अब आपके उपर करता है कि इसको कैसे प्रैक्टिस करें तो प्रैक्टिस करने का तरीका में समझाया हुआ है सबसे पहले मेरे दीगे चीजों को नकल करें फिरूज में थोड़ी सी एलीशन करें यूटूब पे इंटरनेट पे गूगल पे तुरासा रिसर्च करें करना बात करेंगे इसी में मैच और इंडेक्स के बारे में अब आपके वास कोई डाउट है तो पूछ लीजिए नहीं सब्सक्राइब क्लियर है सब्सक्राइब अच्छी बात है प्रैक्टिस दिजिए कल मिलता है सेम टाइं ओके बाए बाए का यह तो यूटूब देखा किस तरह की से मैं अनलेन क्लास ली आप भी हमारे साथ इस तरह की वन-टॉ-वन क्लास को जोइन कर सकते हैं जूम आप के थे तो पहले आं तीन-चार फ्री डेमो क्लास देते हैं तीन-चार डेमो क्लास को लिजिए अगर ठीक लगा तो आप इंड्रॉल कर सकते हैं तो फटाफ़ट मेरी डिफ साइट ॆइपीटी इंडिया.com पर जाएए और डेमो क्लास का फॉर्म कर दीजिए आप इस इस क्लास की सारी सिक्वेंसली विडियो चाहते हैं तो मेरा मॉवाइल एप डाउलोड कीजिए नीचे डिस्क्रिशन में लिंक दिया हुआ है या फीर अगर नहीं डूण पा रहे हैं तो प्ले स्टोर में आप जाएए और एक्सल माइस ट्रेनिंग को सर्च कीजिए और आप लिए उसी उस करते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिशन में माइन शूट्स का लिंक दिया हुआ है आप उसको अपिल कर सकते हैं थैंक यू बाबाई